हरे कृष्णा, राधे राधे। आज की ये वीडियो Radha Rani की ड्रेस पे होने वाली है। तो ये ड्रेस मैं होली के लिए बनाने वाली हूँ। तो इसकी वीडियो मैं दो पार्ट में शेयर करूँगी, क्योंकि एक पार्ट में शेयर करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, लंबी हो जाती है बहुत ज़्यादा वीडियो। तो देखिए ऊपर का पार्ट मैंने रेडी किया है। पहले मैं बेस रेडी करूँगी, उसके बाद इसमें थोड़ा सा नीचे की तरफ डिज़ाइन बनाऊँगी और उसके बाद इसको थोड़ा डेकोरेट करूँगी। तो होली के लिए ड्रेस प्रॉपर तरीके से रेडी होगी। तो यहाँ पे ऊपर का पार्ट मैंने रेडी किया है और आगे मैं अब कैसे बनाने वाली हूँ वो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो देखिए यहाँ तक मैंने रेडी किया था और उसके बाद जो मैं घेर के लिए इसमें बनाऊंगी आगे की रो, तो उसमें हर एक चेन में दो बार डबल क्रोशिया बना के इस रो को मैं कंप्लीट करूँगी। एक ही चेन के अंदर दो बार डबल क्रोशिया बनेगी और इस तरीके से इस रो को मैं कंप्लीट करके और आगे फिर दिखाती हूँ, क्योंकि मुझे थोड़ा फ्लेयर चाहिए। तो फ्लेयर देने के लिए थोड़ा सा इसमें हम जो है हर, हर चेन के अंदर तो नहीं, लेकिन डबल क्रोशिया को हम बढ़ाते जाएंगे। तो उस तरीके से मैं इसमें घेर डालूंगी, लेकिन इसमें आप चाहे तो कम घेर भी बना सकते हैं और ज़्यादा फ्लेयर चाहिए तो वो भी बना सकते हैं, लेकिन मुझे थोड़ी ज़्यादा फ्लेयर चाहिए थी इसलिए मैं इसमें ज़्यादा फ्लेयर डालूंगी। तो कैसे बनाऊंगी वो दिखाती हूँ, पहले इस रो को कंप्लीट करती हूँ मैं। अब देखिए यहाँ पे तीन चेन बनाई है मैंने। तीन चेन बनाने के बाद वर्क को यहाँ से टर्न करूँगी और अब नेक्स्ट रो बनाऊंगी। तो नेक्स्ट रो बनाने के लिए देखिए ये तीन की जो चेन थी वो डबल क्रोशिया मानी जाएगी। उससे अगली वाली चेन में मैं एक बार और यहाँ पे डबल क्रोशिया बना रही हूँ। उसके बाद उससे नेक्स्ट वाली चेन के अंदर हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये यहाँ पे स्टार्टिंग में दो डबल क्रोशिया बनेगी, अलग अलग चेन में हो जाएगी और अगली वाली जो चेन होगी उसमें हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसी तरीके से फिर नेक्स्ट दो चेन में सिंगल सिंगल एक एक बार डबल क्रोशिया हम बनाएंगे और फिर उससे नेक्स्ट वाली चेन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे सेम चेन के अंदर। तो तो इस रो में दो डबल क्रोशिया बनेगी अलग अलग चेन में और जो थर्ड वाली चेन होगी उसके अंदर दो बार डबल क्रोशिया बनेगी। तो इसी तरीके से इस रो को हम कंप्लीट करेंगे। तो इसको मैं कंप्लीट करती हूँ, उसके बाद नेक्स्ट रो में आपको दिखाती हूँ कि क्या करना है। तो इस रो को मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब अगली नेक्स्ट जो रो है उसमें मैं फिर से थ्री की चेन बना रही हूँ और वो जो थ्री की चेन बनाई है वो एक डबल क्रोशिया मानी जाएगी। फिर उससे नेक्स्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया, फिर उससे नेक्स्ट वाली में एक डबल क्रोशिया बना रही हूँ। तो यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया हो जाएगी अलग अलग चेन के अंदर। और जो थर्ड नंबर की जो है चेन होगी, फोर्थ नंबर की जो चेन होगी उसमें मैं दो बार डबल क्रोशिया बना रही हूँ।
तो एक और चीज़ मैं यहाँ पे आपको बताना चाहती हूँ, अगर आप थोड़ा कम घेर चाहते हैं तो जो पहले हमने रो बनाई है उससे नेक्स्ट वाली रो को हम बिल्कुल प्लेन बुनेंगे। हर चेन के अंदर एक एक बार डबल क्रोशिया डालेंगे। लेकिन यहाँ पे मैं बढ़ा रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा फ्लेयर ज़्यादा चाहिए। अगर आप स्कर्ट बना रहे हैं तो स्कर्ट में आपको एक रो में बढ़ाना है, दूसरी वाली रो में प्लेन करना है, फिर तीसरी रो में बढ़ा देना है, फिर फोर्थ जो रो होगी उसको प्लेन बुनना है। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। तो थोड़ा जैसे कि एक फ्लेयर तो आएगी, थोड़ा सा लिमिट में ही रहेगी, ज़्यादा फैलेगी नहीं स्कर्ट वगैरह जो भी आप बनाएंगे। और लेकिन मुझे थोड़ा सा उसको पूरा फ्लेयर देना था तो इस वजह से मैंने बढ़ाया है। आगे मैं फिर से इसको मैं प्लेन ही बुनने वाली हूँ, लेकिन थोड़ा सा मैं अभी ऊपर की साइड पे बढ़ा रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से फिर उस रो को मैंने कंप्लीट किया। फिर नेक्स्ट रो में मैंने यहाँ पे तीन चेन बनाई है जो कि डबल क्रोशिया मानी जाएगी। उसके बाद मैंने एक डबल क्रोशिया बनाई है अगली चेन के अंदर, फिर उससे अगली चेन के अंदर मैंने डबल क्रोशिया बनाई है। तो यहाँ पे फोर डबल क्रोशिया बनी है अलग अलग चेन के अंदर। अब फिफ्थ वाली जो चेन होगी उसके अंदर हम दो बार डबल क्रोशिया यहाँ पे बनाएंगे। तो उम्मीद है फ्रेंड्स कि आपको समझ में आ रहा होगा, क्योंकि मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं आपको ठीक से बता पाऊँ। तो देखिए दो बार डबल क्रोशिया बनाने के बाद उससे नेक्स्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाया, फिर यहाँ पे एक और डबल क्रोशिया बनाया तो दो डबल क्रोशिया हो गई। फिर थर्ड वाली चेन के अंदर एक डबल क्रोशिया, तो यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया हो जाएगी। उससे नेक्स्ट वाली चेन के अंदर एक और डबल क्रोशिया मैं बनाऊंगी तो यहाँ पे चार डबल क्रोशिया हो जाएगी। उसके बाद जो है फिफ्थ जो चेन होगी उसके अंदर हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरीके से यहाँ भी मैं बढ़ा रही हूँ। तो इसी तरीके से इस रो को मैं कंप्लीट करूँगी और इसको थोड़ा सा बड़ा करूँगी बनाते हुए, और उसके बाद आगे आपको बताती हूँ कि नेक्स्ट कितनी लेंथ मुझे इसकी चाहिए और कितनी लेंथ के बाद मैं इसको जो है प्लेन बुनने वाली हूँ। तो देखिए यहाँ तक मैंने कंप्लीट कर लिया है, लगभग सिक्स सेवन्थ रो तक मैंने इसको कंप्लीट किया। थोड़ा सा और मुझे इसको लंबा करना है, तो अब मैं आगे आपको दिखा देती हूँ कि कैसे कर रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने बढ़ाया था, तो अब इस रो में मैंने प्लेन बुना है बिल्कुल। अब उससे नेक्स्ट वाली में मैं फिर से बढ़ाऊंगी डबल क्रोशिया यहाँ पे। तो अभी एक बार करके दिखाऊंगी तो अच्छे से समझ आएगा आपको। तो देखिए यहाँ पे तीन की चेन बनाई है, ये एक डबल क्रोशिया होगी। उससे आगे वाली जो चेन है उसमें मैं एक बार डबल क्रोशिया बना रही हूँ। फिर उससे आगे वाली चेन के अंदर यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बना रही हूँ। तो यहाँ पे टोटल थ्री डबल क्रोशिया हो गई। अब यहाँ पे एक और डबल क्रोशिया बनाया तो यहाँ पे चार डबल क्रोशिया हुई। फिर एक और डबल क्रोशिया बनाया तो यहाँ पे पांच डबल क्रोशिया हो गई। फिर यहाँ पे सिक्स डबल क्रोशिया हो जाएगी। फिर नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे तो टोटल यहाँ पे सेवन डबल क्रोशिया हो जाएगी।
फिर अब यहाँ पे एक और डबल क्रोशिया मैं बना रही हूँ अगली चेन के अंदर, और फिर उसी सेम चेन के अंदर एक और डबल क्रोशिया बना रही हूँ। तो यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बढ़ गई है। तो इस तरीके से इस रो को मैं कंप्लीट करूँगी। देखिए एक डबल क्रोशिया, फिर उससे नेक्स्ट चेन में एक और डबल क्रोशिया, तो टोटल यहाँ पे दो डबल क्रोशिया बनी। फिर एक और डबल क्रोशिया बनाऊंगी, तो यहाँ तीन डबल क्रोशिया, चार डबल क्रोशिया, पाँच डबल क्रोशिया, छः डबल क्रोशिया। इसी तरीके से इस रो को मैं कंप्लीट करती हूँ और उससे नेक्स्ट वाली चेन, नेक्स्ट वाली रो के अंदर मैं पूरा प्लेन बुन दूँगी, उसमें कहीं भी मुझे बढ़ाना नहीं है। तो देखिए यहाँ पे ये एक चेन के अंदर डबल क्रोशिया बनाया, फिर अगली चेन के अंदर एक और डबल क्रोशिया, फिर उससे नेक्स्ट में इसी तरीके से पूरे चेन के अंदर एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये वाली रो जो होगी बिल्कुल प्लेन होगी। और फिर अगर थोड़ा सा और लेंथ आपको बढ़ाना होगा तो आगे वाली रो में आप बढ़ाएंगे और फिर उससे आगे वाली रो को प्लेन बुनेंगे। तो इस तरीके से मैं इस रो को कंप्लीट कर लेती हूँ। और अब मुझे, अब जो है मुझे इसकी लेंथ इतनी ही चाहिए थी, तो इसलिए अब मैं यहाँ पे इसकी लेंथ इतनी ही रखूँगी। और देखिए पीछे से कुछ इस तरीके से पूरा अच्छे से बन गया है। और अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा डिज़ाइन बनाऊंगी और डिज़ाइन बनाने के बाद फिर अब अगली वीडियो में वो डिज़ाइन मैं कैसे बनाऊंगी वो आपके साथ शेयर करूंगी। अगर आप इसको इतना घेर नहीं देना चाहते हैं, थोड़ा कम फ्लेयर देना चाहते हैं, तो आप एक रो में बढ़ाइए, दूसरी रो में प्लेन करिए, फिर तीसरी रो में बढ़ाइए, फिर चौथी रो में प्लेन बुनिए। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। और अब मैं इसमें आगे डिज़ाइन बनाऊंगी तो वो वीडियो मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी कि आगे की जो डिज़ाइन होगी वो कैसी बनाने वाली हूँ। और इसको थोड़ा सा डेकोरेट करूँगी तो ये प्रॉपर तरीके से रेडी होगी। तो ये ड्रेस मैं होली के लिए बना रही हूँ, Radha Rani के लिए। तो देखते हैं कि बन के कैसे रेडी होती है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में।